प्रदेश के मुख्या को सदबुधी देने के लिए रोजगार साहिको ने शुरू किया सुन्दर कांड का पार्ट रोजगार साहिको ने का चपन योजनाओं को जन जन तक पहुचाते हैं और मजदूर से कम है वेतन प्रदेश सहित रीवा जिले में एक के बाद एक विभाग अपनी मागो को लेकर अंदोलन प्रदेशन कर रहा है कहीं पेंशन बहाली के नाम पर तो कहीं आगनवाडी कार करताओं का अंदोलन इस बीच एक महिने से धरने पर बैठे रोजगा साइको ने आज रीवा कलिक्टेट कारयाले के सामने सुन्दरकान का पार्ट शुरू कर दिया रोजगा साइको ने कहा कि प्रदेश के मुख्या शुरा सिंग्चोहान को सत्थ बुद्धी दिलाने के लिए भगवान से बिंतिक की जा रही है विरोध प्रदेशन की तौर पर बीते दिनों रोजगा साइको ने धरनस्तल पर पकोड़े तले थे दरनस्तल पर ही कड़ी चावल का श्टाल लगा रहे है रोजगा साइको का कहना है कि मुद्ध प्रदेश के सबसे शोशित कर्मचारियों पर यदि नजर की जाए तो वह हम है जिनने मात्र 9,000 रुपए जीवन यापन के लिए दिया जाता है रोजगा साइको की मांग है कि जिला संबर्ग में उनका समिलिन किया जाए जिससे वह अपना और अपने परिवार का पेट पाल सके हम लोग तेरा तारिक से आवकास पे तेरा तारिक से गय थे वर्तमान में पिछले दिनों हमने विरुजगारी के उस पे चल रहे हैं एक महिने कवेतन कट गया है पकौडा तला हमने अब सासन को सदबुध्धी प्रदान करने के लिए यहाँ पर सुन्दरकान का पाठ चल रहा है किसी तरह हमारे सस्वी माननी मुकमंत्री साहब को सदबुध्धी आए और जैसे पंचायती राज दिवस मनाया जाता है सुसासन दिवस मनाया जाता है पर क्या ऐसा सुसासन है कि पंचायती राज का एक बहमूल ए घटक कर्मचारी उसके एक महीने से ज़्यादा हो गया है हरताल पर है बेतन कट रहा है लेकिन हमारी सुन नहीं रहे है इस धूप पे इस कड़कलाती धूप पे हम लोग बैठे हुए है हरताल पे यह सुन्दरकान चल रहा है और मद्धेस के सोसित कर्मचारी है सारा काम डिश्टली करण होता है डिश्टल के थूँ होता है हम लोग कम्प्यूटर पे आनलाइन आफलाइन सारा काम करते हैं अब एक महीने से उपर हो गया है हम लोग अनुबरे थरताल पे हैं पर सासन द्वारा कोई सुनवाई नहीं की जा रही है हम लोग की मागे हैं जिला संभर्ग में हमें संभिलियन कर दें हमारा वेतन मान दे दें क्योंकि हम लोग 9000 रुपए में इस महगाई के दौर पे 9000 रुपए पे अपना जीवन यापन कर रहे हैं कोई परिवार को चला पाना कैसे संभवव बताईए सरकार दोरा स्वासन दिया जा रहा है आठ साल से हम लोगों का एक रुपए वेतन नहीं बढ़ा हर कोई भी कर्मचारी हो कोई भी विभागों सब के वेतन बढ़े हैं मजदूरों की मजदूरी बढ़ी है तो पिछले आठ साल से हमारा एक रुपए भी वेतन नहीं बढ़ा है आस्वासन मिलते जा रहे हैं माननी मामा जी कहते जा रहे हैं कि बहुत अच्छा हो रहा है तो अच्छा देखते देखते तो आठ साल बीत गए तो हम लोगों का विश्वास कैसे ने डगमगाए कोई भी हो कितने दिन विश्वास कर सकता है कितने साल कर सकता है वाट साल से एक रुपए भी नहीं बढ़ा है यह आक्रोस है हम लोग काम करने वाले हम लोग इच्छा से नहीं बैटे हुए खुसियों से बैठे हुए हमारी मजबूरी है बेतन कट रहा है एक एक रुपए को मोहताज हो रहे हैं बेतन कट गया पर हम करें लोग लों की हमने कई सारे काम के लिए सारी योजवनाओं को जनजन तक पहुँचा रहे हैं च्छपंद योजवन करते हैं और हम खुद इका सहाई जैसे बाठे हुए 128 संदरकां का पाठाई है कि हनमान जी माननी हमारे सत्प्र ख्रीमा मा जी और प्रदेस जूरा भ मौका मिला तो, पंचायती राज दीवस है और पंचायती राज का क्या हाल चल रहा है आप खुद देख सकते हैं आमित प्रहव पांडे रिवा जनपाद